हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी Sakhi Rukku. Welcome to my channel. दोस्तों कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी प्रेग्नेंसी भी बहुत ही हेल्दी और हैप्पी चल रही होगी। आज की इस वीडियो में आज हम बात करेंगे कि गर्भवती महिला को गर्भ में बेटा होने पर किन-किन अंगों में दर्द रहता है। तो मैं आपको ऐसे कुछ लक्षण बताऊंगी जिससे आप अनुमान लगा सकती है कि आपके गर्भ में लड़का है या लड़की है, और इन लक्षणों के पीछे जो साइंटिफिक रीज़न होता है उसके बारे में भी आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, ताकि आपके मन में कोई भी डाउट बाकी ना रहे, आपके सभी डाउट्स अच्छे से क्लियर हो जाए। तो ये वीडियो आपके बहुत ही काम की है, तो आपको क्या करना है, पूरा वीडियो देखना है एंड तक, एक भी पॉइंट को आपको मिस नहीं करना है ताकि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाए। और इस वीडियो के एंड में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि जो लक्षण होते हैं लड़का और लड़की के, ये कितने परसेंट तक, कितने हद तक सच होते हैं। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को SCBRIBE ज़रूर करें, और ये वीडियो देखने के बाद अगर आपको पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि दोस्तों आपका एक लाइक हमें बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट करता है आगे काम करने के लिए, videos को बनाने के लिए। तो लाइक ज़रूर करें। और अगर आपके मन में कोई सवाल है, क्वेश्चन है, तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई करने की पूरी कोशिश करूंगी। दोस्तों मेरे चैनल पर ऑलरेडी बहुत सी videos अवेलेबल है नॉर्मल डिलीवरी को लेकर या फिर pregnancy care को लेकर, जो आपके बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है, तो आप उन सभी videos को भी देख सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि गर्भ में बेटा होने पर किन-किन अंगों में दर्द होता है गर्भवती महिला को। ऐसा माना जाता है दोस्तों कि अगर आपको प्रेग्नेंसी के दौरान सिर में ज़्यादा दर्द रहता है, होता क्या है दोस्तों, आपकी प्रेग्नेंसी कंफर्म होती है और जैसे जैसे समय बीतता है आपकी प्रेग्नेंसी बढ़ती जाती है, आपका बेबी का डेवलपमेंट होता है, आपको हार्मोनल चेंजेस देखने को मिलते हैं और साथ ही शारीरिक बदलाव भी आपको देखने को मिलते हैं। लेकिन लोगों का ये मानना है कि अगर प्रेग्नेंसी के दौरान आपको सिर में ज़्यादा दर्द रहता है तो ये गर्भ में बेटा होने का लक्षण माना जाता है। लेकिन मैं यहाँ पर आपको एक चीज़ बताना चाहती हूँ जो आपके लिए जान लेना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, वरना आप और आपका बच्चा खतरे में पड़ सकते हैं। प्रेग्नेंसी में हल्का फुल्का सिर दर्द होना ये बहुत ही नॉर्मल है, लेकिन ये सिर दर्द हद से ज़्यादा बढ़ जाए और लगातार बना रहे तो ये खतरे की बात भी हो सकती है। हद से ज़्यादा सरदर्द होना ये अनहेल्दी प्रेग्नेंसी को दर्शाता है। आपको ज़्यादा सरदर्द होने पर तुरंत ही अपने डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। दूसरा लक्षण यही बताया जाता है दोस्तों कि अगर आपको प्रेग्नेंसी के दौरान बहुत ज़्यादा पेट में दर्द बना रहता है तो ये भी गर्भ में लड़का होने का लक्षण माना जाता है। प्रेग्नेंसी के दौरान पेट में दर्द क्यों होता है, इसके पीछे जो साइंटिफिक रीज़न होता है उसके बारे में हम जान लेंगे, जिससे आप अंदाज़ा लगा सकती है कि आपको इस लक्षण को किस हद तक मानना है। प्रेग्नेंसी के दौरान वैसे ही महिलाओं को गैस की समस्या पेट में ज़्यादा होने लगती है और उनका जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है वो भी काफ़ी कमज़ोर हो जाता है। गैस, अपच, एसिडिटी की समस्या होने पर भी आपको पेट में दर्द हो सकता है। और साथ ही अगर आप घर का बना हुआ खाना ज़्यादा नहीं खाती है, बाहर का खाना, जंक फूड, फास्ट फूड अगर आप ज़्यादा लेती हैं तो इससे भी आपको पेट दर्द की समस्या हो सकती है। अगर आपको पेट में बहुत ज़्यादा दर्द होने लगे, नाभि के निचले हिस्से में अगर आपको बहुत ज़्यादा दर्द होने लगे साथ ही आपको हल्की सी ब्लीडिंग होने लगे या फिर पेशाब में आपको जलन होने लगे, इसी कंडीशन में आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए, अपने डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए।
तो ऐसी
अगर आपको दर्द हो रहा है और आप इसे सहन कर पा रही है तो ये आपके लिए नॉर्मल बात है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा है जिसे आप सहन भी नहीं कर सकती तो ऐसी हालत में आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, क्योंकि ये आपके लिए खतरे की बात हो सकती है। अगला लक्षण है दोस्तों, अगर आपको प्रेग्नेंसी के दौरान कमर में ज़्यादा दर्द रहता है तो ये भी गर्भ में बेटा होने का लक्षण माना जाता है। आपका जब डिलीवरी का समय नज़दीक आता है, जब आपकी डिलीवरी होने वाली होती है, तब भी आपको कमर में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, तो ये एक डिलीवरी का Symptoms भी होता है। और अगर आप प्रेग्नेंसी के दौरान बहुत ज़्यादा खड़े होकर या फिर झुककर काम करती है तो इससे भी आपको कमर में दर्द की समस्या हो सकती है। और अगर आप पीठ के बल ज़्यादा सोती है तो इससे भी आपको कमर दर्द की समस्या हो सकती है।
है।
प्रेग्नेंसी के दौरान आपके अंगों में दर्द हो रहा है तो इसके पीछे ये लक्षण भी बताए जाते हैं और इसका जो साइंटिफिक रीज़न होता है वो ये होता है जो मैंने आपको इस वीडियो में बताया है। तो आप इन लक्षणों को देखकर 100% कंफर्म नहीं हो सकती कि आपको लड़का ही होगा या फिर लड़की ही होगी, बस आपको अनुमान लगाना है।
कोई
कोई भी लक्षण लड़का या लड़की होने का 100% वर्क नहीं करता है। और अगर आपको ये लक्षण दिखाई दे रहे हैं और आपको बहुत ही ज़्यादा समस्या हो रही है, दर्द हो रहा है, तो ऐसी कंडीशन में आपको तुरंत हॉस्पिटल जाना चाहिए, अपने डॉक्टर को दिखाना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इससे आपको और आपके बच्चे को खतरा भी हो सकता है।
है।
तो दोस्तों मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो इसे एक बार लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, stay healthy, stay happy and thanks for watching.